Welcome guys, तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ daily routine English sentences using be, मतलब Be का यूज करते हुए Daily Routine की सेंटेंसेस हम किस प्रकार से बोल सकते हैं अपनी डेली लाइफ में और किस प्रकार से अपनी दिनचर्या को बता सकते हैं Be का यूज करके। तो सभी प्रकार के सेंटेंस मतलब मॉडल्स या सभी Tenses में Be का यूज करेंगे। तो आप लोग देख रहे हैं Daily English 4All. तो देखिए, सबसे पहले हम Be का यूज करते हैं प्रेजेंट सब्जेक्टिव मूड में, मतलब कि जब हम चाहते हैं कि कुछ हो जाए, कुछ किया जाए, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल है, मैं चाहता हूँ कि तुम ईमानदार आदमी बन जाओ। तो I want that, मैं चाहता हूँ कि you be an honest man. यहाँ पर देखिए यू जो कि सब्जेक्ट है उसके तुरंत बाद हमने Be का यूज़ किया। आप इस सेंटेंस को बना सकते हैं, I want that you should be an honest man, ठीक है। आप चाहे इस प्रकार से बनाएं, ये ज़्यादा फॉर्मल है, ये आपको न्यूज़पेपर आर्टिकल में मिल सकता है, या फिर आप should be का यूज़ करके इस प्रकार का सेंटेंस बना सकते हैं। इसका मतलब हो जाता है मैं चाहता हूं कि तुम्हें ईमानदार आदमी होना चाहिए या बनना चाहिए। देखिए इसी प्रकार से ये महत्वपूर्ण है या ज़रूरी है कि रोड की मरम्मत हो जाए या की जाए। It is important that, ये ज़रूरी है कि this road be repaired, ठीक है। यहाँ वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ हुआ है। आप इसी सेंटेंस को बना सकते हैं, it is important that this road should be repaired, इस रोड की मरम्मत होनी चाहिए या की जानी चाहिए। Should be का यूज करें या फिर केवल Be का यूज कर सकते हैं सब्जेक्ट के बाद। मैं चाहता हूं कि इस घड़ी की मरम्मत हो जाए, I want that this watch be repaired. मैं चाहता हूं कि उसे बुलाया जाए, I want that he be called, या फिर I want that he should be called. Should be की जगह हम केवल Be का यूज़ भी कर लेते हैं। उसने विनती की कि उसे वहाँ से जाने दिया जाए, तो ही बेग्ड that, उसने विनती की कि या उसने भीख मांगी कि he be allowed to leave from there, ठीक है। सब्जेक्ट के बाद Be का यूज़ किया या फिर should be का यूज कर सकते हैं, सेम सेंटेंस है। He begged that he should be allowed to leave from there. अब देखिए Be का यूज़ हम करते हैं इंपेरेटिव सेंटेंसेस में, जैसे सावधान रहें, Be केयरफुल। कल सुबह तैयार रहना, be ready tomorrow morning. खड़ूस मत बनो, don't be rude. उससे डरा मत करो, don't be scared of him. मेरे दोस्त बनो, Be my friend. मेरे दोस्त मत बनो तो हम कहेंगे don't be my friend. जहाँ मत वाला जहाँ मत वाली चीज़ हो, मतलब कि कोई चीज़ मत करो, तो वहाँ हम डोंट का यूज़ करते हैं। इतना खुश मत हो, don't be so happy. उदास ना हो, don't be depressed. इतना मूर्ख मत बनो, don't be so foolish. इतनी जल्दबाजी मत करो, don't be so hasty. नाराज ना हो, don't be offended. इतना कठोर मत बनो, don't be so harsh. अब देखिए be का यूज़ हम विल के साथ भी करते हैं, जहाँ पर हम स्टेट ऑफ बीइंग दिखाते हैं। स्ट्रक्चर आपके सामने है, ठीक है। देखिए एग्जाम्पल है, मैं दुनिया का सबसे भाग्यशाली आदमी बनूंगा, तो हम बोलते हैं I will be the luckiest man in the world. तो यहाँ देखिए विल के बाद be, मैं दुनिया का सबसे भाग्यशाली आदमी होऊंगा या बनूंगा, एक ही बात। सब कुछ ठीक हो जाएगा, everything will be fine. जश्न मनाने के लिए वहाँ हर कोई होगा, तो everybody will be there to celebrate. तुम्हें देखकर हर कोई खुश होगा, everybody will be happy to see you. ठीक है, यहाँ कोई क्रिया नहीं की जा रही, ठीक है, यहाँ पर सीधा स्टेट ऑफ बीइंग दिखाया जा रहा है कि कोई ऐसी स्थिति होगी, ऐसी अवस्था होगी। अब देखिए फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस में हम will be का यूज़ करते हैं वर्ब की आईएनजी फॉर्म के साथ। जैसे वो काम कर रही होगी, तो she will be working. मैं बाजार जा रहा होऊंगा, I will be going to the market. अब देखिए सिंपल फ्यूचर के पैसिव में हम will be का यूज़ करते हैं वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ। आपके द्वारा इस काम को किया जाएगा, this work will be done by you. उसे पार्टी में बुलाया जाएगा, he will be invited to the party. ठीक है, अब देखिए मॉडल के साथ भी be का यूज़ होता है। जैसे इससे बेहतर और क्या हो सकता है, तो what can be better than this. अकेले यात्रा करना उबाऊ हो सकता है, travelling on your own can be boring. वे दोस्त बन सकते हैं, they can be friends. वो गायक हो सकता है, या can be से अंदाजा ही दिखाया जा रहा है, ठीक है, he can be a singer. इससे बेहतर क्या होना चाहिए, तो should be का यूज करेंगे, what should be better than this. आपको पर्दे के पीछे होना चाहिए, यह राय दी जा रही है, you should be behind the curtain. आपको एक अच्छा इंसान होना चाहिए, you should be a nice person. आपको मेरे साथ होना चाहिए, you should be with me. मैं एक इंजीनियर बन या हो सकता था पर नहीं बना। अब could be का यूज है, I could be an engineer but I didn't. Could be हो सकता है या था, इन दोनों में कंफ्यूजन होती है। Could be का मतलब हो सकता था होता है क्या हो सकता है, तो देखिए एग्जाम्पल है, he could be in the park but he is not.
वो पार्क में हो सकता है लेकिन नहीं है। He could be in the park but he wasn't. वो पार्क में हो सकता था पर नहीं था। ऐसा क्यों हुआ? ये जो सेकंड क्लॉज है अगर ये प्रेजेंट में है, क्योंकि यहाँ पर इज का यूज हुआ है जो कि प्रेजेंट को दिखाता है, ये वाली क्लॉज प्रेजेंट में है, तो यहाँ could be का मतलब जानेंगे हम हो सकता है। ठीक है, अब ये वाली क्लॉज देखिए, वॉज not का यूज हुआ है, वॉज हम पास्ट के लिए यूज करते हैं, तो यहाँ could be का मतलब हम समझेंगे सकता था। ठीक है, सेकंड क्लॉज पे डिपेंड करता है could be का मतलब। अगर could be दे रखा है, जैसे कि सिर्फ इतना ही दे रखा है और सेकंड हमें नहीं पता कि आगे क्या है, तो इसका मतलब दोनों हो सकता है, दोनों में से कोई सा भी। इससे पहले क्या बोला गया उससे हम जानकारी लगा भी का। ठीक है, कुछ हो सकता था या कुछ हो सकता है। अब देखिए यहाँ खतरा हो सकता है, there could be danger here, यहाँ खतरा हो सकता था। अगर इससे पहले की कन्वर्सेशन में कुछ ऐसी बात हो जो पास्ट के बारे में बताए, तो यहाँ could be का मतलब हो जाएगा हो सकता था। ठीक है, इतना क्लियर हो गया। अब देखिए इस पत्थर को तोड़ा जा सकता है, तो हम इसे बना सकते हैं this stone can be broken. यहाँ का यूज़ किया कैन के बाद, कुड के बाद be का यूज़ किया, मे के बाद, माइट के बाद, तो इस पत्थर को तोड़ा जा सकता है। मतलब कि जनरल पॉसिबिलिटी है जब हम कैन का यूज़ कर रहे हैं कि इस पत्थर को तोड़ा जा सकता है, कई बार इस पत्थर को तोड़ा जा चुका है, इस प्रकार के पत्थरों को। ठीक है, अब देखिए this stone could be broken, यहाँ पर भी पॉसिबिलिटी है, ज़्यादातर मतलब कि 90% पॉसिबिलिटी है कि इस पत्थर को तोड़ा जा सकता है। अब हम कुड का यूज़ कर रहे हैं तो मे का यूज करते हैं, 50-50% चांस है कि इस पत्थर को तोड़ा जा सकता है। माइट से हम से 20% मान सकते हैं कि इस पत्थर को शायद ही तोड़ा जा सकता है। ठीक है, उसे डॉक्टर पर भरोसा करके बचाया जा सकता था। He could be saved by trusting the doctor. ये काम किया जाना चाहिए। This work should be done. इस मशीन को ठीक किया जा सकता है। This machine मे या माइट, अकॉर्डिंग टू आप कितनी कितनी पॉसिबिलिटी दिखाना चाहते हैं, कुड का यूज कर सकते हैं। उसके बाद be, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म। इसे वहां रहने दे, let it be there. उसे मेरे साथ रहने दो, let her be with me. Let का यूज कर रहे हैं, उसके बाद एक ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन, उसके बाद be का यूज कर रहे हैं। देखिए मोबाइल को टेबल पर रहने दो, let the mobile be on the table. नतीजा निकलने दो, let the result be out. अब देखिए जब तुम जाओगे तब किशोर गाना गा रहा होगा, तो हम बोलते हैं Kishore will be singing a song when you come. ठीक है, जब तुम आओगे, सॉरी, जब तुम आओगे तो किशोर गाना गा रहा होगा। अब देखिए Kishore is going to be, यहाँ गोइंग To be का यूज हुआ है, singing a song when you come. तो आप दोनों प्रकार बना सकते हैं, गोइंग To be या फिर will be से। देखिए ऑप्टेटिव सेंटेंसेस में हम be का यूज किस प्रकार से करते हैं। May this be lucky for you, मेरी ऐसी इच्छा है कि ये व्यक्ति आपके लिए लक्की हो, भाग्यशाली हो। May your life be full of happiness, मेरी इच्छा है कि आपकी लाइफ खुशियों से भर जाए। May your party be filled with love and smiles, मेरी इच्छा है कि आपकी पार्टी प्यार और खुशियों से भर जाए, मतलब मुस्कुराहटों से भर जाए। May he be my friend, मेरी इच्छा है कि वो मेरा दोस्त हो। अब देखिए पैसिव इन्फिनेटिव में हम To be का यूज़ करते हैं। मुझे उसके साथ रहना है या होगा, तो हम बनाते हैं I have to be with him. ये पैसिव का इन्फिनेटिव होता है जिसमें To be का यूज़ किया जाता है। वो एक गायक होने को है या होने वाला है, he is to be a singer. ये मोबाइल ठीक किया जाना है, this mobile is to be repaired. अब देखिए more different structure with to be, ठीक है। स्टेट ऑफ बीइंग देखिए पहले, To be के बाद कोई एडजेक्टिव आ सकता है, नाउन आ सकता है, नाउन फ्रेज आ सकता है। जो आपके पास है उससे खुश रहना सीखे। Learn to be happy with what you have. उस दिन तुमने एक अच्छा इंसान बनने का नाटक किया। That day मतलब उस दिन, you pretended to be a good person. आपने हमेशा मेरे साथ रहने का वादा किया था। You promise to be with me forever. तुम्हें सावधान रहने की ज़रूरत है। You need to be careful. मैं आप जैसा नहीं बनना चाहता हूँ। I don't want to be like you. ये एक मूर्खतापूर्ण बात है और मैं मूर्ख नहीं बनना चाहता। It's a foolish thing and I don't want to be foolish. मैं चाहता हूँ कि आप हमारे परिवार का हिस्सा बने। I want you to be part of our family. मैं आपके हाथ की कठपुतली नहीं बनना चाहता। I don't want to be a puppet at your hand. आप लोग गांव के लग रहे हैं। You guys seem to be from the village. देखिए वो बहुत सुंदर है और समझदार लगती है। She is very beautiful and also seems to be sensible. यहाँ कोई समस्या लगती है। There seems to be a problem here. मौसम की स्थिति अच्छी होने की सूचना है। Weather conditions are reported to be good. मैं बस चाहता हूँ कि आप तैयार रहें। I just want you to be ready. तुम्हें हर दिन खुश रहने की कोशिश करनी चाहिए। You must try to be happy every day.
हमें यकीन है कि तुम बड़े होकर इंजीनियर बनोगे। We are sure that you will be grow up to be an engineer. अब देखिए more structure with action, to be के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, ठीक है, और ये क्या होता है, पैसिव। जैसे वांट To be, कोई चाहता है उसको कुछ किया जाए, ठीक है, स्ट्रक्चर आपके सामने है। She wanted to be your bride, वो तुम्हारी दुल्हन बनना चाहती थी। I don't want to be a stay at home woman after marriage, मैं शादी के बाद घर में रहने वाली महिला नहीं बननी चाहती हूँ। He just want to be happy, वो सिर्फ खुश रहना चाहता है। अब देखिए वांट To be, उसके बाद वर्ब की third form. He wants to be allowed to play, मतलब वो चाहता है कि उसे खेलने दिया जाए। He wanted to be rewarded, वो चाहता था उसे पुरस्कृत किया जाए। Nobody wants to be insulted, कोई भी अपमानित होना नहीं चाहता है, ठीक है। We don't want to be insulted, हम अपमानित होना नहीं चाहते। Everybody wants to be respected, हर कोई सम्मान पाना चाहता है। अब देखिए गोइंग To be मतलब कोई काम होने जा रहा है। स्ट्रक्चर आपके सामने है। मैं दुल्हन बनने जा रही हूँ। I am going to be a bride. दुकान को होटल में तब्दील किया जा रहा है। This shop is going to be converted into a hotel. अब देखिए रिक्वायर्ड To be मतलब कुछ किए जाने की रिक्वायरमेंट है। जैसे this cake is required to be decorated, मतलब इस केक को सजाए जाना आवश्यक है या फिर इस केक को रिक्वायरमेंट है कि इसे सजाया जाए। एबल To be मतलब कोई काम हो सकता है, ऐसी एबिलिटी है। जैसे the flies are able to be ingested by frogs या flies can be ingested by frogs, मतलब मक्खियों को मेंढकों द्वारा निगला जा सकता है। अब देखिए डिजर्व To be, एग्जाम्पल है you didn't deserve to be given a reward, आप इनाम पाने के लायक नहीं थे। This matter does not to be taken seriously, ये मामला गंभीरता से लेने लायक नहीं है या ये मामला लायक नहीं है कि इसे गंभीरता से लिया जाए। देखिए they deserve to be respected, वे सम्मान के पात्र हैं, वे हकदार है कि उनका सम्मान किया जाए, ठीक है, ये सेंस। इसी प्रकार से देखिए need, needs, need, needed to be मतलब कुछ किए जाने की ज़रूरत है, ये पास्ट में यूज करेंगे, ये प्रेजेंट में यूज करेंगे, ठीक है।
इस कमरे को सजाए जाने की ज़रूरत है। This room needs to be decorated. अब देखिए लाइक To be मतलब मैं पसंद करता हूँ या कुछ किया जाए, ठीक है, कुछ किया जाए ऐसा पसंद करना। She didn't like to be insulted, उसे पसंद नहीं था कि उसका अपमान हो। He likes to be taught English, मतलब उसे पसंद था कि उसे पढ़ाया जाए। अब देखिए लाइकली To be मतलब कुछ किए जाने की संभावना है। This watch is likely to be repaired, इस घड़ी की मरम्मत की संभावना है या मरम्मत हो किए जाने की संभावना है, मतलब कि हो सकती है इस घड़ी की मरम्मत, ठीक है, लाइकली। अब देखिए आउट To be मतलब कुछ किया जाना चाहिए। Your shirt ought to be pressed, तुम्हारी शर्ट को इस्त्री किया जाना चाहिए। येट टू का मतलब, येट To be का हम यूज़ करते हैं अभी भी कुछ किया जाना बाकी है। This work is yet to be completed मतलब this work is to be completed, दोनों का मीनिंग सेम है, ठीक है, अभी कुछ करना बाकी है मतलब ये काम अभी पूरा होना बाकी है। देखिए अबाउट To be मतलब कोई काम तुरंत होने वाला है। This work is about to be completed, ये काम पूरा होने वाला है, ठीक है। एक्सेप्टेड To be मतलब किसी से कुछ उम्मीद की जाती है, कुछ आशा की जाती है। आपके पास एक कार होने की उम्मीद है या आपसे उम्मीद की जाती है कि आपके पास एक कार हो, ठीक है। You are accepted to have a car, यहाँ पर हैव का यूज़ किया हमने क्योंकि पास होने की, ठीक है। अब देखिए be का यूज़ कब करेंगे, यहाँ पर पहले देखिए मुझसे उम्मीद की जाती है कि मैं कमरा साफ करूँ। I am accepted to clean the room, ठीक है। आपसे खुश रहने की अपेक्षा की जाती है या उम्मीद की जाती है। You are accepted to be happy. उसके बुद्धिमान होने की उम्मीद थी। He was accepted to be intelligent. देखिए you were not accepted to be defeated by anyone, आपसे उम्मीद नहीं की जाती थी कि आप किसी से हार जाए। उससे अपमानित होने की उम्मीद नहीं की जाती है। He is not accepted to be humiliated. तो उम्मीद करता हूं दोस्तों To be के सभी यूज मैं इस वीडियो में आप लोग को बता चुका हूं। तो इस वीडियो पे मैं एम करता हूं सिर्फ 500 लाइक की, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सभी लोगों तक पहुंचाएं जो भी To be के सभी यूज जानना चाहते हैं।